हे एवरीवन, अगर आपकी मेष राशि है तो ये वीडियो आपके लिए है, आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो यह सबसे पहले नए वर्ष की बहुत बहुत सी शुभकामनाएँ। नया वर्ष आपके जीवन में बहुत सारी मांगलिक ऊर्जाएँ लेकर के आए, आपकी जीवन में खुशियाँ आए, समृद्धि आए, आपकी जो भी विशेष हैं वो इस नए वर्ष में, इस 2024 में आपकी ज़रूर पूरी हो, ऐसी मैं कामना करती हूँ। और इसी के साथ में मैं रीडिंग स्टार्ट करना चाहूँगी मेष राशि वालों के लिए। तो स्टार्ट करते हैं आपके लिए कुछ मैसेजेस से। Please divine, please angels guide कीजिएगा हमारी मेष राशि के लिए 2024 का जनवरी का महीना कैसा रहने वाला है, कैसी ऊर्जा रहेगी जनवरी के महीने की। Please divine, please universe guide कीजिएगा मेष राशि वालों के लिए, प्लीज़ डिवाइन। ओके, ये कार्ड मैं लूँगी नहीं, पर यहाँ पे चूँकि आया है किंग ऑफ वैंड्स, तो आ, मैं इन तीन कार्ड से मैं आपको बात करना चाहूँगी कि सबसे पहले यहाँ पे बहुत सारे एक ब्रेव, एक स्ट्रेंथ आपकी लाइफ में आते हुए दिखाई दे रही, बहुत सारी खुशियाँ आपके जीवन में आते हुए दिखाई दे रही हैं। आप मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि अभी किस तक किसी का अगर एक्शन का अगर आप वेट कर रहे थे, आप कुछ एक्शन लेना चाहते थे या फिर आप किसी और का चाहते थे कि आपको लेकर के कोई एक्शन ले, तो एक्शन वो लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। अभी तक आपने बहुत सारा पेशेंस रखा है और यस, आपके पेशेंस का आपको फल मिलेगा और आपकी लाइफ में आपकी रीयूनियन होने के चांसेस हैं। आप अपने ट्रू ट्रू एनर्जी के साथ में मीट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो यस, शुरुआत तो बहुत अच्छी हो रही है मेष राशि आपके लिए। ओके, प्लीज़ डिवाइन गाइड कीजिएगा, प्लीज़ डिवाइन गाइड कीजिएगा मेष राशि वालों के लिए, प्लीज़ डिवाइन गाइड कीजिएगा मेष राशि वालों के लिए। फर्स्ट कार्ड है नाइन ऑफ कप। तो Wish फुलफिलमेंट, आपकी कोई बड़ी विश पूरी हो रही है, आप बहुत ही उत्साही रहोगे, आप बहुत ही ऊर्जा से भरे रहोगे, आपको लगेगा यस यही तो मैं चाहता था, यही इसी चीज़ की तो मेरी कामना थी जो अब जाके मेरी वो कामना पूरी हुई है। तो यस, आपकी कोई बहुत बड़ी विश पूरी होते हुए दिखाई दे रही है और आप इतना खुश हो जाओगे जैसे आपको कोई खजाना मिल रहा है। सेकेंड कार्ड है टू ऑफ सोर्ड। तो यस, आपने बहुत पॉज लिए, बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन में रहे थे, लेकिन यहाँ पे एक क्लियरिटी आते हुए दिखाई दे रही है। मैं कार्ड सारे निकाल लेती हूँ। Ten of cup, Two of pentacles and five of cups. Okay, मुझे यहाँ पे जो सबसे पहले एनर्जी मिल रही है कि आप कुछ चीज़ों को लेकर के बहुत ही कंफ्यूज थे, बहुत ही सैड थे। बॉटम में देखिएगा क्वीन ऑफ बैंड की एनर्जी है। तो यस, किसी ऊर्जा से तो आप बहुत ज़्यादा स्टक होकर के फंसे हुए थे, आपको इंसाइट नहीं मिल रही थी, आपको समझ में नहीं आ रहा था कि मैं किस तरफ जाऊं। आपके कुछ ऐसे हो सकता है कि रिसेंटली आपने कोई फेलियर का सामना करा हो, खास करके 2023 में आपका बहुत अच्छा जाते हुए नहीं दिखाई दिया है। ओवरऑल 2023 जो है ना आपका बहुत अच्छा नहीं जाते दिख रहा था और आपको बहुत उम्मीदें यहाँ पे हैं अपने 2024 की शुरुआत से। तो यहाँ पे आपके लिए सबसे बड़ी गुड न्यूज़ आपके लिए ये है कि जनवरी के महीने की जो आपने आशाएं लगा रखी हैं वो आशाएं आपकी ज़रूर पूरी होंगी। आप एक डिवाइन एनर्जी के साथ में कनेक्ट हो रहे हो, जो कि पहले ही आपको एनर्जी मिल चुकी है। तो यहाँ डिवाइन एनर्जी, डिवाइन ब्लेसिंग आपके साथ कनेक्टेड है। यहाँ पे आपके जो भी पास्ट लाइफ से ट्रॉमा चल रहे थे वो ट्रॉमा भी हील हो रहे हैं और आपके पास बहुत सारी चॉइसेस आते हुए दिखाई दे रही हैं, जहाँ पे अभी तक आपको कुछ भी नहीं मिल रहा था और अब आपको छप्पर फाड़ के 2024 की जनवरी में मिलते हुए दिखाई दे और ये जनवरी की स्टार्टिंग से ही शुरू हो जाएगा। आपको बहुत सारी ब्लेसिंग ही ब्लेसिंग दिखाई देंगी। आपको एक से एक पर एक पर एक पर, मतलब एक ब्लेसिंग से आप उत्साह से, उमंग से, खुशियों से पूरे भर भी नहीं पाए होंगे और दूसरी ब्लेसिंग, दूसरी विश पूरी होते हुए तो आपके पास बहुत सारी विशेष आते हुए दिखाई दे जो आपकी पूरी होगी। आपकी जो एंजल प्रेयर थी या जो आप अपने ईश्वर से भज रहे थे, मांग रहे थे, वो सारी चीज़ें यहाँ पे पूरी होते हुए मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। मैं आपके लिए कुछ और एनर्जीज देखना चाहती हूँ। Please divine, please divine guide कीजिएगा, प्लीज़ डिवाइन गाइड कीजिएगा, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिएगा मेष राशि के लिए। Please divine, please universe guide कीजिएगा। Page of pentacle, the fool, the star, seven of wand, page of wand and ace of sword. Yes, आपकी जो भी 2023 में आपको जो भी कंफ्यूजन थी, अब उनमें क्लियरिटी मिल रही थी और जहाँ पे आप डिफीट का सामना कर रहे थे अब वो विक्ट्री में 2024 में बदल रही है और ये जनवरी का महीना बहुत ही विक्टरियस आपके लिए रहने वाला है। आपको अभी तक जहाँ इंसाइट नहीं मिल रही थी कि मैं लाइफ में क्या करूँ, कैसे आगे बढ़ूं, अब मुझे यहाँ पेज ऑफ वैंड से दिखाई दे रहा है कि अब आपको इंट्यूशंस मिलेंगी, अब आपको आइडियाज आएंगे, अब आप अपनी पूरी आ, कहते हैं ना पूरी एनर्जी में आओगे कि यस मुझे लाइफ में करना क्या है, क्लैरिटी भी मिलेगी। अभी आपके लोग मुझे दिखाई दे रहे कि पीछे पड़े हुए थे। बॉटम में कार्ड जजमेंट का कार्ड है, तो यस जजमेंट का कार्ड ये शो करता है कि आपने जो प्रेयर्स लगाई थी, जो एंजल प्रेयर्स लगाई थी, जो हार्ड वर्क किया था, उसका आपको रिजल्ट मिलेगा। ठीक है, बीस नंबर का कार्ड है तो यहाँ पे टू नंबर आपके लिए बहुत ही सिग्निफिकेंट है, मून एनर्जी। यहाँ पे भी बीस यानी कि दो नंबर है, यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है, है ना। तो कहीं ना कहीं दो नंबर आपकी लाइफ में जो है वो बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट हो सकता है। हो सकता है कि जब भी आपकी आपकी ब्लेसिंग मिलने वाली हो तब आपको ट्रिपल नाइन या ट्रिपल टू दिखाई दे। ठीक है, आपकी लाइफ में आपको होप मिल रही है। अभी तक आपने होप खो दी थी, इस कार्ड से मुझे दिखाई दे रहा था कि आप 2023 में अंत तक जो होप लगा के रहे थे वो कहीं ना कहीं कलेक्टिव में बहुत लोगों की नहीं पूरी हुई थी। तो अब कलेक्टिव में उनकी होप मिल रही है, अब वो होप पूरी होते हुए दिखाई दे रही है। एक डिवाइन जर्नी पे आप जाते हुए दिखाई दे रहे हो, एक नए सूरज का आगाज करते हुए दिखाई दे रहे हो। जहां आपका 2023 बहुत स्ट्रगल से भरा हुआ था, वहीं इस जनवरी में आपको अपने स्ट्रगल्स के रिजल्ट मिलेंगे। जो लोग आपके विद्रोही होकर के खड़े थे, अब उनको आपकी वैल्यू समझ में आएगी। और यस, पैसों के लिहाज से जो लोग इस रीडिंग को देख रहे हैं, तो मेष राशि वालों, आपकी लाइफ में पैसे की एनर्जी बहुत भर भर के आने वाली है इस जनवरी के महीने में। कोई अपॉर्चुनिटी है जो आपकी लाइफ में आएगी, ये जॉब भी हो सकती है, इंटरव्यू लेटर हो सकता है, अपॉइंटमेंट लेटर हो सकता है, जो आपको मिलेगा और इससे आपके आने वाले भविष्य की फाइनेंशियल सिक्योरिटी के आधार बनेंगे। ठीक है, मुझे यहाँ पे प्रॉस्पर्टी काफ़ी ज़्यादा आपकी लाइफ में आते हुए दिखाई दे रही है। साथ में जो लोग न्यू लव को, हालांकि लव रीडिंग में एक बनाऊंगी बाद में, जो कि मैं बनाती हूँ ज़ोडिएक साइन में, तो प्लीज़ वहाँ पे भी आप बहुत सपोर्ट कीजिएगा। फिर भी यहाँ पे भी मुझे वाइब्स दिखाई दे रही हैं पेज ऑफ पेंटिकल से और पेज ऑफ वैंड से कि आपकी लाइफ में कोई लव की एंट्री भी होगी, या आप किसी का कमिटमेंट का इंतज़ार कर रहे थे तो वो बंदा अब कमिटमेंट देगा। जहाँ वो कमिटमेंट से पीछे हट रहा था, अब वो जनवरी के महीने में आपको एक कमिटमेंट देगा। ये थोड़ा सा पॉजिटिव भी हो सकता है आपके लिए, नेगेटिव भी हो सकता है। 80% आपके लिए पॉजिटिव में आते हुए दिखाई दे रहा है, क्योंकि पेज ऑफ पेंटिकल्स और पेज ऑफ बैंड्स ये दोनों ही पॉजिटिव कार्ड है। तो मैं यहाँ पे क्लियरली कह सकती हूँ कि 80% कलेक्टिव में लोगों को कमिटमेंट उनको यस में मिलेगा, उनकी पॉजिटिव वे में मिलेगा, ठीक है। साथ में यहाँ पे आप अपनी ईमानदारी से काम करते हुए दिखाई दे रहे हो, आपकी ईमानदारी से अपने काम करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, नई शुरुआत कर रहे हो और आप कहीं ना कहीं अब अपनी बर्डन की जो एनर्जी अभी तक रही थी उसको अब आप रिलीज कर रहे हो 2023 में। बात करें तो आपका सितारा, ठीक है, आपका किस्मत का सितारा भी, आपका लक भी ये जनवरी में बहुत ही हाई रहेगा, चमकता हुआ दिखाई दे रहा है, शाइन करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आपका लक, मैं नाइन ऑफ कप्स और द स्टार कार्ड की एनर्जी से, द टेन ऑफ कप की एनर्जी से मैं कह सकती हूँ डेफिनेटली आपका जो लक है वो बहुत ही जनवरी में एकदम साइन करके आपके सामने आएगा और इस एनर्जी को फिर आप लेट गो करते हुए दिखाई दे रहे हो, ठीक है। तो यस, आपके लिए तो बहुत ही ब्लेसिंग भरा ये जनवरी का महीना दिखाई दे रहा है। कुछ एंजल मैसेज आपके लिए, सॉरी, कुछ एंजल मैसेज आपके लिए देख लेते हैं। कुछ angel message please divine guide कीजिए कीजिएगा, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिएगा मेष राशि के लिए, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिएगा मेष राशि के लिए। मुझे ना एक गाना जो है ना, भजन, गाना नहीं भजन मुझे याद आ रहा है, कितनी परीक्षा लोगे मेरे भोले बाबा। तो जैसे आप अपने ईश्वर से कह रहे थे बार बार कि कितनी परीक्षाएं लोगे, कितनी परीक्षाएं लोगे, तो बाबा कह रहे हैं, आपके प्रभु कह रहे हैं कि बस ये तेरी आखिरी परीक्षा थी और अब तेरे जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ आने वाली हैं, अब मैं तेरी जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ भर दूंगा। मुझे ऐसी वाइब्स आ रही हैं। तो फर्स्ट कार्ड है आपका एस ऑफ एरियल का। तो यस, यहाँ पे मैंने जैसे पहले ही बोला था आपके लक की शुरुआत हो रही है और यहाँ पे भी आप देख सकते हो इट्स योर लकी डे। तो यहाँ पे लक आपके लिए आ रहा है, न्यू सोर्सेस खुल रहे हैं आपके लिए, मनी के लिए, आपके लिए सपोर्ट आ रहा है, आपकी लाइफ में एक चेंज आ रहा है। अगर आप जॉब या प्रमोशन के लिए आप ट्राई कर रहे थे तो यहाँ देख सकते हो आपको ये भी मिलते हुए दिखाई दे रहा है। सेकेंड कार्ड है आपके लिए फोर ऑफ गैब्रियल। तो यहाँ पर time for celebration, abundant rewards for hand hard work, release yourself from burdensome situation. तो यहाँ पे क्लियरली एंजल आपको मैसेज कर रही हैं कि अब आपकी जो भी हार्डवर्क है उसको पे किया जाएगा, आपको अपनी मेहनत का फल मिलेगा। बस इस बर्डन की एनर्जी को निकाल फेंकिए, जो कि मुझे द फूल की एनर्जी से लग रहा है कि आप उस बर्डन को निकाल फेंकेंगे, अपने साथ उस बर्डन की एनर्जी को लेकर के नहीं चलते हुए दिखाई दे रहे हैं जनवरी में। द मून की एनर्जी है opportunity to improve your plans. तो अपॉर्चुनिटी आपकी लाइफ में आ रहे हैं और आपके जो प्लान्स हैं ना वो भी कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे, क्योंकि यहाँ पे जहाँ पे इंसाइट नहीं मिल रही थी, मैंने पहले ही कहा है, अब आपको इंसाइट मिलेगी, प्लानिंग आप कर पाओगे। तो वही आपके लिए है कि आपकी इंट्यूशन काफ़ी हाई रहेगी और आप जो कहीं से भी, हो सकता है कुछ लोगों को यहाँ पे मैसेज किया जा रहा है कि आपको पर्सनल पैड रीडिंग लेने की ज़रूरत है, तो यहाँ पे आपको पर्सनल पैड रीडिंग टेरोट का भी लेना चाहिए, एस्ट्रोलॉजी से लेना चाहिए, वो भी आपके लिए हेल्पफुल रह सकता है। Face your fear and grow stronger, अपने डर का सामना कीजिए। यहाँ पे क्या है ना, आप अपने डर का सामना नहीं कर पा रहे थे 2023 में, चेंजेज को नहीं स्वीकार कर पा रहे हैं, तो चेंज स्वीकार कीजिए, फियर्स को निकालिए, अपने डर का सामना कीजिए, इस एंजाइटी को ख़त्म कीजिए और अपने आप को स्ट्रॉन्गर बनाइए, ठीक है। नेक्स्ट आपके लिए कार्ड है टेन ऑफ एरियल, जो कि देखा जाए तो टेन ऑफ एरियल की एनर्जी भी टेन ऑफ कप्स की एनर्जी की ही तरह है। तो यहाँ पे भी पैसे की एनर्जी सबसे पहले आपका बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है और आप पढ़ोगे there is so very much to be grateful for financial success and the promise of retirement, a rich and rewarding family life. तो आपकी लाइफ में आप अपनी एक ट्रू सोल फैमिली को मैनिफेस्ट करते हुए दिखाई दे रहे हो, आपके फैमिली के साथ में बॉन्डिंग बनते हुए दिखाई दे रहा है, आपके माता पिता के साथ में, आपके बच्चों के साथ में आपका रिटायरमेंट सिक्योर दिखाई दे रहा है और पैसे की एबंडन भी दिखाई दे रही है। अगर आप प्लानिंग कर रहे हो 2024 में अपने घर की या कोई प्रॉपर्टी ले, लेने की, तो उसके भी नींव आप 2024 की जनवरी में ही डालते हुए दिखाई दे रहे हैं। बॉटम में है सिक्स ऑफ गैब्रियल, जो कि विक्ट्री का कार्ड है। Congratulation, you have done a wonderful job. तो ये सक्सेस की बात कर रहे हैं, आपके प्रमोशन की बात कर रहे हैं, आपके अवार्ड्स की बात कर रहे हैं, जो कि मैंने यहाँ पे बोला था कि जनवरी का महीना बहुत ही विक्ट्रियस रहने वाला है, है ना। तो चलिए अब हम कुछ आ, मैं दो कार्ड और आपके लिए लेना चाहूँगी आपके यूनिकॉर्न के मैसेज को लेकर के। मेष राशि के लिए please divine, please unicorns guide कीजिएगा, क्या उनके ऊपर और ब्लेसिंग रहने वाली है इस जनवरी के मंथ में, प्लीज़ डिवाइन गाइड कीजिएगा। तो फर्स्ट कार्ड है मैनिफेस्टेशन, जो कि फर्स्ट कार्ड आपका विशेष पूरी होने की बात कर रहा था। तो आपको क्या चाहिए, क्या चाहिए, ये आपको अभी से अपना विजन बोर्ड तैयार कर लेना है कि 2024 में क्या करना है आपको, क्या क्या चाहिए, इसको क्लियरली अपने लिए अभी से तैयार कर लीजिए, बना लीजिए, ठीक है। इंट्यूशन, और यहाँ पे इंट्यूशन की ऑलरेडी हमने बात की थी कि आपको बहुत सारी इंट्यूशंस आएंगी, तो लिसन योर इंट्यूशन, आपकी इन जो इनर विजडम है ना वो बहुत हाई रहने वाली है। एक कार्ड और निकालेंगे, द साइलेंस. बोलने की बजाय साइलेंस के ऊपर भरोसा करना सीखिए।
Be still for all the answer lie in the silence. जो आप आंसर चाहते हो अपने ईश्वर से या अपने आप से, वो आपको मौन में मिलेंगे, मेडिटेशन के थ्रू मिलेंगे, ठीक है। और मेडिटेशन में जब आप जाओगे तो वो आंसर आपको अपने इनर विजडम से ही मिल जाएंगे, ठीक है। तो यस मेष राशि, ये थी मेरी आपके लिए रीडिंग। रीडिंग पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बाय।